छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में पुलिस की अव्यवहारिक और व्यावसायिक दक्षता पर कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। दो दिवसीय कार्यशाला राजधानी रायपुर के अंबेडकर हॉस्पिटल के सभागार में आयोजित की गई है। कार्यशाला में पहले दिन अव्यवहारिक दक्षता लाने के लिए पुलिसिया विभाग को कार्य दिया गया, जिसमें मुख्यतः छत्तीसगढ़ पुलिस के संघर्ष को प्रदर्शित किया गया। आपको बता दें कि ये कार्यशाला पुलिस विभाग में कार्य करने वालों में अव्यवहारिक दक्षता लाने के उद्देश्य से आयोजित की गई। कार्यशाला में मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ पुलिस के संघर्ष को प्रदर्शित किया गया। ये कार्यक्रम दो दिनों तक चलेगा, जिसमें शहर के सभी सीएसपी, टीआई और पुलिस विभाग के अन्य सभी अधिकारी मौजूद रहेंगे। ये कार्यक्रम अंबेडकर हॉस्पिटल के सभागार में आयोजित किया गया है। कार्यक्रम का आयोजन सुबह 11 से 5 बजे तक आयोजित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में कार्य करना एक बड़ी चुनौती है। यहाँ की पुलिस एक आर्मी का भी किरदार निभाते नजर आती है और जिस तरह के कार्य किए जाते हैं उसमें आम लोगों से जुड़ने और उनके भरोसे पर खरा उतरने का काम किया जाता है, जिससे उनका भरोसा पुलिस के लिए एक चेतना का काम कर सके।
हाँ, हम इन कार्यशालाओं के माध्यम से अपने पुलिस डिपार्टमेंट के कर्मचारी अधिकारियों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जन कार्य करने के दौरान जनता के साथ जो व्यवहार होता है उसको कैसे और बेहतर बनाया जा सके। लगातार वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशानुसार पुलिस अपने कार्य करने के तरीकों में बदलाव कर रही है। समय के साथ साथ जो आधुनिकीकरण हुआ है, जो ग्लोबलाइजेशन हुआ है, उसमें जो परिस्थितियाँ बदली हैं उसमें पुलिस भी अपने को आधुनिक बना रही है और अपने आचार विचार और व्यवहार में सुधार करने की कोशिश कर रही है। और उसी तारतम्य में ये दो दिवसीय कार्यशालाओं काला का कार्यशाला का आयोजन किया गया है। और हम हमारे जितने भी व्याख्याता हैं, मुझ सहित हम सब ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जनता को जब फेस करते हैं तो उनके साथ मधुरतापूर्वक बात करें और उनको समझाएँ कि हम आपकी सेवा के लिए हैं और हम आपके सहयोग के लिए हैं और हमसे जो बेहतर हो सकेगा हम करेंगे और आप जनता का हम कितना सहयोग ले सकते हैं कानून व्यवस्था बनाने में, इन सब विषयों पर कार्यशालाओं के दौरान कर्मचारियों को, अधिकारियों को समझाइश दी जा रही है। देखिए, ये सर्वविदित है कि पूरे हिंदुस्तान में सर्वाधिक नक्सल प्रभावित राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ जाना जाता है। हमारी छत्तीसगढ़ पुलिस जो है वह कानून व्यवस्था बनाए रखने के साथ, इन्वेस्टिगेशन के साथ, वीआईपी सुरक्षा के साथ नक्सल एरियो में नक्सलियों से जूझने का जो कार्य कर रही है, निसंदेह वह पुलिस के साथ साथ सेना की भूमिका का भी निर्वहन कर रही है। इसलिए निस्संदेह छत्तीसगढ़ पुलिस की प्रशंसा की जानी चाहिए। पूरे देश में मेरा व्यक्तिगत रूप से ये मानना है कि पूरे देश की पुलिसों की अगर तुलना की जाए तो छत्तीसगढ़ पुलिस को प्रथम पायदान पर रखा जाना चाहिए, क्योंकि वो अपने कार्य के अलावा सेना और की भी भूमिका का निर्वहन बेहतर ढंग से कर रही है और लगातार नक्सल समस्याओं पर अंकुश के साथ साथ कानून व्यवस्था को बनाने में छत्तीसगढ़ पुलिस की बेहतर भूमिका है।
Hi, namaste. This is Neha Bagga and you are watching Glibs News.
या हाय, मैं हूं मनु पंजाबी, आपका दोस्त, आपका होस्ट। आप देख रहे हैं ग्लिप्स चैनल मेरे साथ। So keep watching, love you guys.
Hi, I'm Alok Narula.
और मैं हूं अंशु नरूला और आप,
आप देख रहे हैं Glibs News.
For more information, log on to www.glibs.in.